तो बहुत सारे दोस्त मुझसे पूछते थे xrp के बारे में कि xrp का क्या करना चाहिए। आप देख सकते हो कि कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि xrp के पास यहाँ पे एक सपोर्ट है जो कि 0.17 के आसपास का है, जो कि सपोर्ट हमें लास्ट टाइम देखने को मिला था अराउंड इस एरिया में। और आपको क्लियरली देखने को मिलेगा कि कल जो ये सपोर्ट इसने एक अच्छा खासा यहाँ पे लेवल ऑफ सपोर्ट दिया है और यहाँ से प्राइसेस बाउंस करके गए। अब आगे की जो कहानी है वो कुछ इस तरह है कि xrp जो है अभी इस लेवल के आसपास घूम रहा है जो कि 0.22600 के आसपास है। तो जब तक xrp आपका कम से कम इस लेवल के ऊपर आगे सपोर्ट नहीं बनाता है तब तक मार्केट आपका जो नेक्स्ट लेवल है 0.31 वहाँ तक नहीं जा सकता है। और यहाँ पर अभी देखा है तो xrp कहीं ना कहीं पे एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है जिसके कारण उसमें सेलिंग आ रही है। तो अगर वापस xrp इस लेवल पे आता है तो ये लेवल एक बार फिर से बाउंस कर सकता है और इसके बाद फिर हमें देखना होगा कि ये लेवल ब्रेक होता है कि नहीं। तो जिन लोगों को लॉन्ग लेना है उनके लिए पहली चीज़ बता दूँ कि ये लेवल ब्रेक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो कि 0.22700 के आसपास है। तो ये हमें एक अच्छी लॉन्ग पोजीशन मिलेगी या फिर हम दूसरी लॉन्ग पोजीशन वापस इस एरिया से देख सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना यहाँ पे स्टॉप लॉस पास में रखना, क्योंकि अगर कुछ गड़बड़ होती है तो हम इससे एग्जिट यहाँ पे प्रॉपर्ली हो पाए। तो ये थी एक short update xrp के लिए।